Hello friends, welcome back to my YouTube channel Kitchen Treats. आज मैं बनाने जा रही हूँ अंकुरित मूंग की एक ऐसी सब्जी जो बहुत ही tasty होने के साथ साथ अनेक पौष्टिक तत्वों से भरपूर भी है। अंकुरित मूंग में protein, vitamins और minerals भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। तो tasty और सेहत से भरपूर इस सब्जी को बिना किसी देरी के बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया है। इसमें लेंगे one tablespoon oil. Oil को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो गया है तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ी इलायची जिसे मैंने क्रश कर लिया है, चार पांच लौंग और थोड़ी सी दालचीनी। इन खड़े मसालों को भून लेंगे। हल्का भुन जाने पर इसमें सबसे पहले प्याज को फ्राई होने के लिए डाल देंगे। मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लेकर उसे रफली कट कर लिया है। प्याज को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसे ज़्यादा देर फ्राई नहीं करेंगे, बस ये ट्रांसपेरेंट हो जाए इतना फ्राई करना है। इस तरह चलाते हुए प्याज को भून लेंगे। अब प्याज हल्का सा भुन गया है। अब इसमें डालेंगे टू टीस्पून खसखस, या जिसे पोस्ता दाना भी कह सकते हैं। इसे भी प्याज के साथ रोस्ट कर लेंगे। खसखस रोस्ट हो गया है तो अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून नारियल पाउडर। मैंने यहाँ नारियल पाउडर लिया है। आपके पास अगर ये अवेलेबल ना हो तो आप सूखे नारियल को ग्रेट करके या उसे काट कर भी डाल सकते हैं। इसे भी साथ में ही भून लेंगे। अब सभी मसाले भुन गए हैं तो इस स्टेज पर हम डालेंगे टमाटर। मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं जिन्हें रफली कट कर लिया है। इन्हें भी मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर इसे चलाने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और सब्जी मसाला। इन्हें भी मिक्स कर लेंगे। अब मसाला तैयार है। इस समय इलायची, लौंग, प्याज की खुशबू बहुत ही अच्छी लग रही है। तो अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। मसाला ठंडा हो गया है तो इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। मसाला ग्राइंड हो गया है तो इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। अब मैंने एक पैन लिया है, इसमें लेंगे टू टेबलस्पून देसी घी। आप अगर चाहें तो कोई ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन इसे घी में बनाने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो जब घी मेल्ट हो जाए तो इसमें मैं डालूंगी एक तेज पत्ता, हाफ टी स्पून राई और हाफ टी स्पून जीरा। अब जीरा के पॉप हो जाने पर डालेंगे अदरक का पेस्ट। इसे भी साथ में ही भून लेंगे जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। अदरक लहसुन के पेस्ट के बाद मैं इसमें दो तीन हरी मिर्च भी डाल रही हूँ। मिर्च को मैंने लंबाई में बीच से कट कर लिया है। मिर्च को डालने के बाद थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा कटा हुआ लहसुन। मैंने यहाँ लहसुन की पाँच छः कलियों को बारीक काट लिया है क्योंकि मुझे इसमें कटा हुआ लहसुन बहुत पसंद है। इस कटे हुए लहसुन को थोड़ी देर भून लेंगे जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। लहसुन भुन चुका है तो अब मैं इसमें डालूंगी बारीक कटा हुआ प्याज। इसे भी साथ में ही चलाते हुए फ्राई करेंगे। यहाँ मैं आपको याद दिला देती हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो जल्द ही सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारी नई नई recipes की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। प्याज भुन रहा है, इसे मीडियम फ्लेम पर इसी तरह तब तक भूनेंगे जब तक ये लाइट ब्राउन ना हो जाए। अब देखिए प्याज फ्राई हो गया है तो अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून हल्दी पाउडर। इसे भी मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें ऐड करेंगे अंकुरित मूंग। मैंने मूंग को भिगोकर इसे अंकुरित कर लिया है। sprouted moong protein के अच्छे स्रोत होते हैं, साथ ही इनमें vitamins और minerals भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। तो इन मूंग को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे वन टीस्पून नमक। नमक को थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि हम एक बार पहले भी मसाला ग्राइंड करते हुए भी इसे डाल चुके हैं। इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब इसे पकाने के लिए इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे। इसमें ज़्यादा पानी को नहीं डालना है क्योंकि हम ये सब्जी सूखी बना रहे हैं। तो पानी डालने के बाद इसमें लिड लगाकर करीब पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। इस समय गैस की फ्लेम को लो रखना है। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इसे चेक करते हैं कि मूंग सॉफ्ट हुए हैं या नहीं। मूंग अभी मूंग अभी अच्छे से सॉफ्ट नहीं हुए हैं, इसलिए हम इसे पाँच मिनट ढककर और पकने देंगे। करीब पाँच मिनट हो गए हैं तो इसे चेक कर लेते हैं। अब मूंग सॉफ्ट हो गए हैं। इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि ज़्यादा पकने पर ये मैश हो जाएंगे। अब जो हमने इसके लिए मसाला ग्राइंड करके रखा था उसे इस सब्जी में डाल देंगे। मसाले को मिक्स कर लेंगे। अच्छे से सभी तरफ से मिक्स करना है इसे। मिक्स करने के बाद इसमें अब ऐड करेंगे कुछ मसाले। मसालों में मैंने लिया है हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। इसे आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। हाफ टी स्पून धनिया पाउडर। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे।
अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर ऐड कर देंगे। आप इसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं और अगर खट्टा आपको पसंद नहीं है तो इसे ना डालें। इसे भी अच्छे से मिलाएंगे। थोड़ी देर इसे ऐसे ही भून लेंगे। सब्जी को मीडियम फ्लेम पर तब तक भूनते रहेंगे जब तक ये ऑयल छोड़ना ना शुरू कर दे। लगातार इसे चलाते हुए भून लेंगे। अब देखिए सब्जी ने ऑयल छोड़ना शुरू कर दिया है।
अब सब्जी बनकर तैयार है। ऊपर से इसमें डालेंगे कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया।
ये लीजिए, तैयार है हमारी healthy and tasty high in protein sprouted moong की सब्जी। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी? पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारी नई नई रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।